तो दोस्तों एक कंपनी है आईटीडी सीमेंटेशन इंडिया लिमिटेड, कल के दिन इसमें 20% का अपर, अपर सर्किट इसमें लगा था। कारण क्या था दोस्तों, मार्केट में खबर घूम रही थी, मार्केट में खबर आई थी कि ADANI GROUP इस कंपनी में 46.64% का स्टेक एक्वायर कर रहा है 5,888 करोड़ रुपए में। ये कंपनी कल इस वजह से हमें तेज़ी के माहौल में देखने को मिली, लेकिन कंपनी की तरफ से दोस्तों क्लैरिफिकेशन आया है कि ऐसा कोई भी डील नहीं है, ऐसी कोई भी बात नहीं है, ये केवल अफवाह थी। अफवाह की वजह से इस कंपनी में कल हमें काफ़ी तेज़ी देखने को मिली, यानी कि 20% के सर्किट में ये स्टॉक हमें ट्रेड करते हुए देखने को मिला है। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है, मार्केट में एक खबर की वजह से कुछ भी हो जाता है। हालांकि ऐसा हो सकता है कि बातचीत चल भी रही हो लेकिन अभी कोई आउटकम नहीं निकला हो, इस वजह से भी दोस्तों ये बाद में ऐसी बातें आती हैं। देखना ये होगा क्या ये डील हो पाती है या फिर ये सिरे से अफवाह है, अफवाह है या फिर ये फर्जी खबर थी। तो ये सारी चीज़ें अभी मार्केट में काफ़ी चल रही हैं। तो आईटीडी सीमेंटेशन ये कंपनी इस वजह से कल काफ़ी फोकस में रही और इसी वजह से ADANI ENTERPRISE का स्टॉक भी हमें फोकस में देखने को मिला। ADANI ENTERPRISE में 2% तक की हमें तेज़ी देखने को मिली थी। हालांकि बाजार में अच्छा खासा मोमेंटम था, लेकिन ये एक ऐसी खबर थी जिसकी वजह से ADANI GROUP के शेयर हमें कल काफ़ी ज़्यादा बाजार के रडार पर देखने को मिले थे। तो दोस्तों फाइनली खबर आई है, कंपनी की तरफ से अपडेट आया है, आईटीडी सीमेंटेशन ने मार्केट को कम्युनिकेट किया है कि ऐसी कोई भी खबर नहीं है, अगर होता तो मार्केट को समय से पहले कम्युनिकेट किया जाता। हालांकि इस कंपनी को कुछ बड़े ऑर्डर भी मिले हैं, उस वजह से भी इस कंपनी में मंडे के दिन हमें काफ़ी हलचल देखने को मिल सकती है। तो ज़रूर आप आईटीडी सीमेंटेशन, अगर अडानी का नाम जुड़ गया है तो दोस्तों इस खबर को लेकर, इस स्टॉक को लेकर अभी आपको अलर्ट रहना है। ADANI ENTERPRISE के ऊपर भी ज़रूर आप लोगों को इस वजह से नज़र रखनी है। अब बात करेंगे कुछ और कंपनियों के बारे में, जैसे अडानी पोर्ट दो सवा दो परसेंट की तेज़ी इसमें रही। हालांकि मार्केट में ही अच्छा खासा मोमेंटम था, कल के दिन रिकॉर्ड हाई पर बाजार गए हैं, इस वजह से भी इन शेयरों में अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। अडानी पोर्ट में एक खबर भी आई थी दोस्तों, इन्होंने रॉरिक्स होल्डिंग के साथ में एमओयू साइन किया था, जो ट्रांसफॉर्म और कमोडिटी मार्केट इकोसिस्टम में दोस्तों ये काम करने वाले हैं। इस वजह से अडानी पोर्ट में हमें कल के दिन काफ़ी हलचल देखने को मिली। इस कंपनी को लेकर मार्केट में एक खबर भी आई थी मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल की तरफ से, अडानी पोर्ट को लेकर दोस्तों इन्होंने खरीदने की सलाह दी है और टारगेट अठारह सौ पचास रुपये पर शेयर का इन्होंने बताया है। इस वजह से ये कंपनी अभी हमें और भी फोकस में देखने को मिलने वाली है। चौदह रुपये के आसपास ये स्टॉक फिलहाल ट्रेड कर रहा है और टारगेट अठारह सौ पचास रुपये के आसपास है। यानी करंट प्राइस से देखें तो करीब चार सौ रुपये पर शेयर का इन्होंने अपसाइड इसमें बताया है। तो ये स्टॉक अभी और भी ज़्यादा हमें बाजार के फोकस में देखने को मिलने वाले हैं। अडानी टोटल गैस, इसमें भी पौने दो परसेंट की तेज़ी रही है। इसमें भी हमें एक अपडेट देखने को मिला है, खबर देखने को मिली है। खबर है कि अडानी टोटल गैस ने लार्जेस्ट ग्लोबल फाइनेंसिंग दोस्तों सिक्योर की है तीन सौ पचहत्तर मिलियन डॉलर की, क्योंकि ये सिटी गैस बिजनेस को अपना एक्सपेंड करने वाले हैं। तो इसके लिए एक अच्छी खबर है। ये भी दोस्तों कई दिग्गज विदेशी बैंकों के साथ में दोस्तों इन्होंने ये करार किया है, इनको फंडिंग मिलने वाली है। इसको लेकर दोस्तों इन्होंने एक तरीके से मार्केट को कम्युनिकेट किया है। तो अडानी टोटल गैस अगर ओवरऑल देखा जाए चार हज़ार रुपये के आसपास हुआ करता था। ये जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी उसके बाद इसमें हमें लगातार गिरावट देखने को मिली। देख सकते हैं दोस्तों उनतालीस सौ कुछ रुपए के आसपास, उनतालीस सौ अठारह के आसपास ये स्टॉक बीस जनवरी दो हज़ार तेईस में था। आज ये कंपनी सात सौ नब्बे रुपये के आसपास है। उस प्राइस से देखें तो करीब अस्सी परसेंट तक ये स्टॉक टूट चुका है। काफ़ी ज़्यादा इसमें डिक्लाइन हमें देखने को मिला है। सभी शेयर रिकवर कर चुके हैं, लेकिन अडानी टोटल गैस अभी भी रिकवर नहीं किया है। जिन लोगों ने दो हज़ार, तीन हज़ार, पंद्रह सौ, एक हज़ार के ऊपर बाइंग किया वो अभी भी लॉस में हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अभी इस कंपनी को रिकवर करने में काफ़ी टाइम लगेगा। इस कंपनी में जब तक इसका बिजनेस काफ़ी एक्सपेंड नहीं हो जाता, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के ये चार्जिंग स्टेशन लगाने वाले बीच में जो खबरें आई थी, जब तक वो एग्जीक्यूट नहीं होता तब तक हम लोग कह सकते हैं कि इस कंपनी में अभी रिकवरी के चांसेस काफ़ी कम देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल जो भी खबरें आ रही हैं मार्केट में उनको ध्यान में रखकर आप अपनी रणनीति को अपना सकते हैं। वही हाल ADANI ENERGY सॉल्यूशन का तीन परसेंट की तेज़ी के साथ ये स्टॉक भी क्लोज हुआ। ये स्टॉक भी दोस्तों चार हज़ार के ऊपर हुआ करता था, तब से लेकर अब तक देख सकते हैं दोस्तों सोलह सितंबर दो हज़ार बाईस में इसने चार हज़ार नब्बे रुपये का हाई बनाया। उसके बाद फिर ये स्टॉक हमें दबाव में देखने को मिला। इसको भी देखें तो करीब पचहत्तर परसेंट ये भी ऊपरी लेवल से टूट चुका है। यानी जिन लोगों ने दो हज़ार, पंद्रह सौ, तीन हज़ार रुपये के आसपास बाइंग की है वो भी अभी काफ़ी लॉस में हैं। हालांकि पाँच साल में ओवरऑल इसने साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न दिया, मैक्सिमम में इसने तीन हज़ार चार सौ इक्यावन परसेंट के रिटर्न दिए हैं। काफ़ी तेज़ी रही थी ADANI GROUP के शेयरों में दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर देखा जाए, लेकिन अब इनमें काफ़ी ज़्यादा हमें जो रिपोर्ट आई थी हिंडनबर्ग की उसके बाद गिरावट रही। Adani power, Adani green, Adani enterprise, Adani port जैसे शेयर तो रिकवरी, रिकवरी दिखा चुके हैं, लेकिन ये दो तीन स्टॉक ऐसे हैं जो अभी भी एक ही रेंज में फिलहाल देखने को मिल रहे हैं। हालांकि ADANI ENERGY सॉल्यूशन, जिसका नाम पहले अडानी ट्रांसमिशन देखने को मिलता था, उसको लेकर हमें एक रिपोर्ट देखने को मिली है। अगर ऐसा होता है तो दोस्तों इन्वेस्टरों के लिए काफ़ी अच्छी बात है।
तो ये रिपोर्ट आई है दोस्तों कैंटर की तरफ से, ब्रोकिंग हाउस है। इनका कहना है कि ADANI ENERGY सॉल्यूशन का स्टॉक करंट प्राइस से 130% तक ऊपर जा सकता है। उसके पीछे के इन्होंने कुछ कारण भी बताए हैं। इन्होंने ओवरवेट की रेटिंग दी है, साथ ही कंपनी का टारगेट बाईस सौ इक्यान इक्यावन रुपये पर शेयर दिया है, जबकि स्टॉक एक हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। तो ये अच्छी बात है, अगर एस, इस तरीके का परफॉर्मेंस ये स्टॉक दिखाता है तो जो लोग लॉस में हैं उनका पैसा रिकवर हो सकता है। तो चाहें इस रिपोर्ट को डिटेल में आप स्टडी कर सकते हैं। ADANI POWER ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ। जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी तभी स्टॉक ढाई सौ तीन सौ रुपये के आसपास हुआ करता था। उसके बाद तो इसने अच्छा खासा कमबैक भी कर लिया। बीच में इसने आठ सौ पचानवे रुपये तक का हाई भी बनाया था। हालांकि इसके रिजल्ट भी अच्छे आए थे। अभी लास्ट वीक इसको महाराष्ट्र सरकार से एक बड़ा ऑर्डर भी मिला पच्चीस साल के लिए, तो ये भी एक अच्छी खबर रही। ADANI POWER की अभी सबसे बड़ी दिक्कत दोस्तों बांग्लादेश है, वहाँ से इनका पेमेंट रुका हुआ है, पेमेंट नहीं हुआ है। तो अगर वहाँ से पेमेंट जल्दी हो जाता है तो इसके लिए अच्छी बात रहेगी। हालांकि ADANI POWER को लेकर बीच में एक रिपोर्ट आई थी, शॉर्ट टर्म का टारगेट खरीदने की सलाह दी थी सात सौ पचपन रुपये का, आनंद राठी की तरफ से ये हमें रिपोर्ट देखने को मिली थी। इनके अलावा ADANI WILMAR को लेकर भी काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं कि इस स्टॉक में क्या किया जाए। ये स्टॉक भी दोस्तों आठ सौ नौ सौ रुपये के आसपास गया था। I think अगर दोस्तों लॉन्ग टर्म का इसका चार्ट देखा जाए, देख सकते हैं आठ सौ रुपये के पार ये स्टॉक गया था जब इसमें आईपीओ आने के बाद काफ़ी तेज़ी रही थी। ये कंपनी भी ऊपरी लेवल से काफ़ी ज़्यादा टूट चुकी है, काफ़ी ज़्यादा इसमें गिरावट देखने को लिए पचास से साठ परसेंट तक ये स्टॉक टूट चुका है। ADANI WILMAR में अब हमें दोस्तों अक्टूबर के मंथ में काफ़ी ज़्यादा एक्शन देखने को मिलने वाला है, क्योंकि खबर है कि अडानी अडानी और विल्मर इंटरनेशनल अक्टूबर में दोस्तों इस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बेचने पर स्टार्टिंग कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं। करीब तेरह परसेंट तक इसमें स्टेक बेचने की प्लानिंग है। हालांकि रिपोर्ट्स के जरिए खबर है, क्या होगा आगे वो तो दोस्तों ऑफिशियल अनाउंसमेंट ही देखने को मिलेगा। तो अभी तक का यही अपडेट फिलहाल हमें देखने को मिल रहा है। तो जो भी कुछ होता है वो उसका रिएक्शन उसके शेयरों पर भी पड़ेगा, आप इस चीज़ को भी नोट करके रखें। ADANI GREEN ENERGY, ये कंपनी भी अभी हमें काफ़ी ज़्यादा फोकस में देखने को मिल रही है। ये स्टॉक भी अभी आप चाहें तो इसको भी अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। ADANI GREEN ENERGY को लेकर भी एम के ग्लोबल फाइनेंशियल की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदने की सलाह दी है। पच्चीस सौ पचास रुपये पर शेयर का इस कंपनी का टारगेट उन्होंने दिया है। आप चाहें तो इस कंपनी को भी फ़िलहाल अपने रडार पर रख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ खबरें जो वीकेंड पर देखने को मिली, जिनका असर आगे वाले आगे समय पर हमें इनके शेयरों पर देखने को मिल जाएगा। आपके पास इनमें से कौन सा स्टॉक है ये भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।